नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gola education point पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि BSF ग्रुप बी और सी की जो पोस्टें निकली हैं, constable, हेड constable, एएसआई और एसआई के जो online फॉर्म हैं वो आप लोग किस तरीके से कैसे अपना जो फॉर्म होगा वो भरेंगे। वो कल से इसके फॉर्म जो है online होना प्रारंभ हो गए हैं। लास्ट डेट जो है वो 15/4/2024 है। किस तरीके से कैसे आप लोग अपना फॉर्म भरेंगे वो पूरा तरीका मैं आप लोगों को इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। तो आप लोग वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं रिक्वायरमेंट वाली जो साइट है वो खुली हुई है। अब इस साइट पर आप लोग आएंगे तो साइट पर आप लोगों को आने के बाद सबसे पहले इस साइट का लिंक मैं आपको बता दूं, इस साइट का जो लिंक होगा वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब आप लोगों को अगर फॉर्म भरना है, आवेदन करना है, तो आप लोगों को स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ आपको आना होगा। नीचे की तरफ आप आएंगे तो जो पोस्टें आप लोगों को जो होंगी वो दिखाई दे जाएंगी कि कौन-कौन सी पोस्टें हैं। पोस्टें मैंने आप लोगों को पहले बता भी दी। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखा देता हूँ कि कौन-कौन, देखिए करंट रिक्वायरमेंट ओपनिंग, ये तीन पोस्ट तरीके की जो पोस्टें हैं वो यहाँ पर चल रही हैं। Group B, group C. Group B में आप देख सकते हैं BSF इंजीनियरिंग, और ग्रुप सी में आप देख सकते हैं, और ग्रुप सी में आप देख सकते हैं। तो तीन तरह की यहाँ पर जो पोस्टें हैं वो चल रही हैं। लास्ट डेट मैंने आपको बता दिया कि 15 अप्रैल है। अब आप लोग जिस पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं, आप लोग सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन रीड कर लें, किस पोस्ट के लिए कितनी पोस्टें हैं, क्या क्वालिफिकेशन है, उसके बाद ही आप फॉर्म भरें। तो मैं सेकंड वाला जो ऑप्शन है ग्रुप सी वाला, वो मैं आप लोगों को एक फॉर्म भर के दिखाऊंगा। apply वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आएगा। आप लोगों को अपना जो नाम होगा सबसे पहले वाले कॉलम में यहाँ पर नाम लिखना होगा। नाम लिखने के बाद मोबाइल नंबर डालना होगा, जीमेल आईडी डालनी होगी और जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आएगा। Your verification code valid for 10 minute only. तो वेरिफिकेशन कोड मतलब जो ओटीपी आएगी वो डाल देंगे, सबमिट करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आएगा। User name is your email ID, password has been emailed to you on your Gmail ID. तो आप लोग यहाँ से नेक्स्ट स्टेप पर आ जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन डिटेल का आ रहा है। तो यहाँ पर आधार कार्ड, तो यहाँ पर सिलेक्ट का जो ऑप्शन आ रहा है उस ऑप्शन पर आप लोग सिलेक्ट करने के बाद आप लोग अपना जो आईडी प्रूफ है वो यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आधार नंबर यहाँ पर बाईं वो दाहिनी तरफ यहाँ डाल देंगे। आइडेंटिटी टाइप, आइडेंटिटी में आप क्या डॉक्यूमेंट्स लगा रहे हैं वो आप लोगों को चूज करना होगा। चूज करने के बाद आइडेंटिटी सर्टिफिकेट नंबर आप लोगों को जो होगा दाहिनी तरफ डालना होगा। ये दोनों में से एक आप लोगों को अनिवार्य है। आइडेंटिटी टाइप डाल देंगे या फिर आधार डाल देंगे। डालने के नीचे आएंगे, एडिशनल इंफॉर्मेशन का ऑप्शन आपके सामने दिखाई दे रहा है। जन्म तिथि, डेट ऑफ बर्थ, आप लोग जो होगा डेट ऑफ बर्थ अपनी डाल देंगे। डालने के बाद आप लोगों की जो उम्र होगी वो आप लोगों को यहाँ पर लिखनी होगी। उम्र लिखने का नेशनलिटी आप लोग देख लेंगे। फादर्स नेम पिताजी का नाम डालना होगा, माताजी का नाम डालना होगा, शरीर पर स्थायी पहचान चिन्ह ये कंपलसरी नहीं है, लिंग चूज करना होगा, मैरिटल स्टेटस वैवाहिक स्थिति चूज करनी होगी, domicile detail do you have domicile certificate, आपके पास अगर निवास प्रमाण पत्र है तो आप लोग यहाँ पर यस कर देंगे और उसकी जो डिटेल होगी वो यहाँ पर आप लोगों से मांग ली जाएगी। अगर नहीं है तो नो पर सिंपली क्लिक कर देंगे। कैटेगरी रिजर्वेशन, आप लोगों का धर्म कौन सा है धर्म चूज कर लेंगे, श्रेणी कौन सी है वो चूज कर लेंगे, और मोड ऑफ रिक्वायरमेंट ये सबसे मेन टॉपिक है। आप लोग मोड ऑफ भर्ती का तरीका, तो आप लोग यहाँ पर सबसे पहले अगर आप लोग इसमें से किसी के एप्लीकेबल हैं तो ठीक है, नहीं है तो आप लोग डायरेक्ट एंट्री डी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। सब कैटेगरी रिजर्वेशन, क्या आपको कोई विकलांगता है तो आपको है अगर तो यस कर देंगे, नहीं तो ये नो वाला ऑप्शन यहाँ पर रह रहा है, नो रहने देंगे। तो ये तीनों जो ऑप्शन हैं, क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं, इस पर भी आप लोग अगर भूतपूर्व सैनिक हैं तो यहाँ पर आप क्लिक करके देख लेंगे। अगर यस आ रहा है और आप भूतपूर्व सैनिक हैं तो यस कर लेंगे, नहीं तो तीनों वाले जो ऑप्शन है तीनों पर नो रहने नो रहने देंगे और सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोग देखेंगे, मैंने आप लोगों को भैया बताया जैसे ही आप कैटेगरी चूज करेंगे तो कैटेगरी यहाँ पर अगर ऐसी अगर चूज करेंगे तो यहाँ पर ये सारी डिटेल जो मैंने बताई थी वो भरनी होगी। नेक्स्ट स्टेप आपके सामने आएगा, पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है पर्सनल डिटेल का। नेक्स्ट ऑप्शन आएगा एड्रेस डिटेल का। तो यहाँ पर एड्रेस डिटेल में आप लोगों को सबसे पहले स्थायी पता में आप लोगों को पूरा जो कंप्लीट पता होगा वो लिखना होगा, यहाँ पिन कोड डालना होगा, राज्य चूज करना होगा, जिला चूज करना होगा, गाँव शहर का नाम लिखना होगा, पुलिस स्टेशन का नाम लिखना होगा और पोस्ट ऑफिस का नाम लिखना होगा और तहसील जो होगी उसका नाम लिखना होगा। और करस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो इस पर टिक कर देंगे और नहीं है तो आप नीचे डिटेल जो होते हैं वो भर देंगे। डिटेल भरने का नीचे आप लोग आएंगे, सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा, address detail saved successfully. Third step आ चुका है फिजिकल स्टैंडर्ड, ये आपकी ऊंचाई कितनी है सेंटीमीटर में यहाँ लिखनी है, और छाती केवल पुरुषों के लिए कितनी है सेंटीमीटर में, वजन कितना है किलोग्राम में आपको लिखना होगा। अब नीचे जो ऑप्शन आपको दिखाए गए हैं ब्लैक लिस्ट एंड डिक्लेरेशन, यहाँ पर जो मेन है वो आपको इसको पढ़ लेना है सही तरीके से। Is there any criminal case pending against you, अगर आप लोग इसमें से मतलब वो कह रहे हैं कि आपके खिलाफ कोई भी जो क्रिमिनल केस है वो पेंडिंग है तो आप लोग यस कर देंगे, नहीं तो नो करेंगे। इन।
सेकेंड ऑप्शन आप लोग पढ़ लेंगे, उस पर यस या नो जो भी करना चाहते हैं कर देंगे, नेक्स्ट करेंगे। अदर डिटेल सेव सक्सेसफुल का इंटरफेस आएगा। क्वालिफिकेशन डिटेल आपको भरनी होगी। तो क्वालिफिकेशन डिटेल में आप लोग, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि आप लोग इसका जो नोटिफिकेशन है वो रीड कर लेंगे। नोटिफिकेशन रीड करने के बाद आप इसको जो होगा वो भरेंगे। तो जो भी क्वालिफिकेशन होगी वो यहाँ से सारी भर लेंगे और ऐड कर लेंगे। सबसे पहले हाई स्कूल की डिटेल भरेंगे, हाई स्कूल चूज करेंगे और उसका सर्टिफिकेट नंबर डालेंगे, वर्ष चूज करेंगे, राज्य चूज करेंगे और यहाँ पर बोर्ड विश्वविद्यालय चूज करेंगे। इसी हाई स्कूल के बाद इंटर ग्रेजुएशन जो भी डिटेल है वो आप लोग चूज कर लेंगे। जो भी आपकी क्वालिफिकेशन के अनुसार आपकी पोस्ट में आप जो, जो, जो भी पोस्ट आपने चुनी है उसका आप, आप लोग क्वालिफिकेशन चुन लेंगे। मैं यहाँ पर इस तरीके से क्वालिफिकेशन ऐड कर लेंगे। अगर कोई डिलीट करना चाहते हैं, दोबारा ऐड करना चाहते हैं तो डिलीट कर देंगे, नहीं तो आप क्वालिफिकेशन सारी भरने का नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। वर्क एक्सपीरियंस, अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर यस करके उसकी जो डिटेल होगी वो आप लोगों को भरनी होगी। डिटेल भरने के बाद अगर नहीं है तो नो कर देंगे, सेव कर देंगे और सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। तो सेव एंड नेक्स्ट कर क्लिक करेंगे तो वर्क एक्सपीरियंस का जो स्टेप होगा वो आप लोगों का कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट आएगा सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट अपलोड। तो सबसे पहले आप लोगों को अपना फोटो अपलोड करना होगा, सिग्नेचर अपलोड करने होंगे, हाई स्कूल की मार्कशीट अपलोड करनी होगी, इंटर की मार्कशीट अपलोड, हाई स्कूल का जो सर्टिफिकेट होगा वो अपलोड करना होगा, इंटर का जो सर्टिफिकेट होगा वो अपलोड करना होगा, डिप्लोमा सर्टिफिकेट, मैंने डिप्लोमा का किया है तो यहाँ पर डिप्लोमा आ रहा है, डिप्लोमा का सर्टिफिकेट, ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट और जाति प्रमाण, जो मतलब जो भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आ रहे हैं वो सारे डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को जो होंगे वो अपलोड करने होंगे। तो यहाँ पर नीचे आप नोट में देख सकते हैं फोटो का जो साइज है तीस से सौ के बी के बीच होना चाहिए, सिग्नेचर का जो साइज है बीस से पचास के बी के बीच होना चाहिए और जो अदर डॉक्यूमेंट्स हैं वो तीस से सौ के बी के बीच होने चाहिए। और जो फॉर्मेट है वो JPG, JPEG, PNG, PDF format में होना चाहिए। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देंगे। अपलोड करने वाले I do hereby declaration जो दिखाई दे रही है इस पर टिक कर देंगे। टिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करते हुए आप लोग आएंगे तो आप लोगों के सामने जो ऑप्शन होगा वो दिखाई देगा सेव एंड नेक्स्ट का। इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर देंगे। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, डॉक्यूमेंट्स डिटेल सेव्ड सक्सेसफुली इस तरह का इंटरफेस आएगा। सिलेक्ट पोस्ट, अब आप लोग किस पोस्ट के लिए apply करना चाहते हैं, मैंने दूसरे ऑप्शन दिखाया था, दूसरे वाले ऑप्शन में ये सारी पोस्टें आ रही हैं, constable, constable, generator operator, generator machinist, constable lineman, head constable carpenter, head constable plumber. तो आप लोग जिस पोस्ट के लिए भी आप apply करना चाहते हैं आप लोग नोटिफिकेशन रीड कर लेंगे, वो उस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे, मैट्रिकुलेशन और एग्जाम फॉर्म रिक्वायरमेंट बोर्ड, तो यहाँ पर आप लोगों को जो होगा यस करना होगा। दूसरा वाला जो ऑप्शन है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट सर्टिफिकेट, आपका किसका सर्टिफिकेट है वो चूज करना होगा। थ्री ईयर एक्सपीरियंस, अगर हाँ यहाँ पर आपको यस करना होगा अगर आपके पास एक्सपीरियंस है। अब नीचे फिजिकल स्टैंडर्ड, फिजिकल स्टैंडर्ड में यहाँ पर ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे कि आप इसमें से किस कैटेगरी के अंतर आते हैं, मतलब फिजिकल कैटेगरी में। तो यहाँ पर जनरल वाला जो ऑप्शन होगा वो सिंपली चूज कर लेंगे। अगर बाकी दोनों ऑप्शन ये दिखाए गए हैं तो आप लोग अगर इनमें से किसी के पास हैं तो वो सिलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो जनरल सिलेक्ट कर लेंगे। हाइट दिखाई देगी, सारी चीज़ दिखाई देगी। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आएगा अपलोड डॉक्यूमेंट्स का। तो अपलोड डॉक्यूमेंट में यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट जो होगा वो अपलोड करना होगा और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो होगा वो अपलोड करना होगा। अपलोड करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे तो नेक्स्ट स्टेप आएगा इस तरह का प्रीव्यू का। अब आप लोगों के जो फॉर्म का प्रीव्यू होगा वो आप लोगों के सामने यहाँ पर दिखाई देगा। अब आप लोग स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ आएंगे। मैं आपको बताने देना चाहता हूँ, अगर आप लोग किसी भी डिटेल को सुधार करना चाहते हैं, आपकी कोई भी गलती हो गई है, तो आपको मैं ये एडिट का जो ऑप्शन दिखा रहा हूँ इस पर क्लिक करके आप लोग अपनी जो सुधार है वो कर सकते हैं। बाकी अगर आपके सारी कुछ सही है तो यहाँ प्लेस लिख देंगे। यहाँ पर केंद्र की प्राथमिकता आपको चुननी होगी कि आप प्राथमिकता में कौन सा जो केंद्र है वो चाहते हैं। उसका नीचे फीस की जो डिटेल है वो आप लोगों को दिखाई दे रही होगी कि इतने रुपए फीस जो है वो इनकी कटेगी। उसका नीचे आप लोग आएंगे स्क्रॉल करते हुए, तो आप लोग स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ आएंगे, आई हेयर बाई डिक्लेयर इस पर क्लिक करेंगे, पे नाउ पर क्लिक करेंगे, इस तरह का इंटरफेस आएगा। I agree and पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप लोग अपनी जो फीस है इसकी वो फीस जो होगी सैंतालीस रुपये बीस पैसे वो आप लोग पे कर देंगे। पे करने के बाद आप लोग इसका जो फाइनल प्रिंट है वो ले लेंगे। जब तक आप लोग अपनी फीस जो है वो पे नहीं करेंगे तब तक आप लोगों का जो फॉर्म होगा वो कंप्लीट नहीं माना जाएगा। मैंने आप लोगों को फीस तक बता दिया है कि आप लोग फॉर्म जो होगा वो किस तरीके से कैसे भरेंगे। कल से इसके फॉर्म भरना प्रारंभ हो गए हैं। पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस लास्ट डेट है। अगर किसी स्टूडेंट को फॉर्म भरने में कहीं कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट्स में jankari को प्राप्त कर लेना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को शेयर भी जरूर करना। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही।